देखिएगा, पहले फंदे को हमें उल्टा करके स्लिप करना है और आगे से ले आना है धागा। ठीक है, अब हम दो फंदों का एक बनाएँगे, धागे को आगे करेंगे, दो फंदों का एक बनाएँगे, धागे को आगे करेंगे, दो फंदों का एक बनाएँगे, धागे को आगे करेंगे और इस तरह से हम पूरी रो को कंप्लीट कर लेंगे। और रो के लास्ट में क्या करेंगे ये देखिएगा, ये हमने दो फंदों का एक किया, अब हम धागे को पीछे करेंगे और एज स्टिच को हम सीधा बनाएँगे। ये हमें लास्ट में जरूर ध्यान रखना है। तो इससे क्या होगा, हमारा एज जो है वो एकदम क्लीन बनेगा। ये देखिएगा, ठीक है। और अब हम सेकंड रो में आ जाएँगे और फिर से हम इसी सिलाई को रिपीट करेंगे।